नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। दोस्तों, कुछ पेड़ पौधे विशेष शक्ति के साथ होते हैं क्योंकि उनके ऊपर साक्षात महादेव की देवी देवताओं की कृपा होती है। और दोस्तों, आपने देखा होगा भगवान की पूजा बिना प्रकार के प्रकृति की चीज़ें, पेड़ पौधे, उनकी पत्तियां, फूल, उनके पेड़ों की छाल, डाली आदि के बिना कई पूजाएं अधूरी मानी जाती है, जिसके पीछे होता है देवताओं का सत्य। देवता उन चीज़ों की वजह से बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं। इसीलिए दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसा ही चमत्कारी उपाय जो कि भी आपके पेड़ पौधे से संबंधित है। अगर आप इसे कर लेते हैं तो दोस्तों, जो सज्जन धन की कमी का सामना कर रहे हैं, लाख प्रयत्न है उसके बाद भी धन नहीं है, कुंडली साथ नहीं दे पा रही है, आ, कहीं न कहीं जाते हैं तो उन्हें मान सम्मान के अंदर हानि देखने को मिलती है, लज्जा का अनुभव होता है, तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बस इस उपाय को करें, आप धीरे धीरे स्वयं अनुभव करेंगे कि आपके घर की नकारात्मकता, आपके घर की किसी प्रकार की आपके ऊपर नजर दोष या बुरी चीज़ है तो वह चली जाती है और आपका भाग्य उज्जवल होता है। आपको आपके जीवन के अंदर अच्छी चीज़ें देखने को मिलती है अगर आप अपने कर्म के साथ इस चीज़ को करते रहते हैं। दोस्तों, महादेव इन सारे जड़ी बूटियों के अंदर सबसे ज़्यादा अगर किसी को पेड़ पौधों के माध्यम से चीज़ें चढ़ाई जाती है तो दोस्तों वह है महादेव को। और दोस्तों, रुद्राक्ष, जिसे रुद्र अर्थात भगवान शिव और अक्ष अर्थात की रुद्राक्ष का अंश जो भगवान शिव के रुद्र आंसू होता है दोस्तों, उसका अंश है जो धरती पर घिरा, उससे रुद्राक्ष का पौधा दोस्तों जन्म लेता है। भगवान श्री महादेव का आंसू ही है दोस्तों जो इतना कीमती है कि उसने एक पौधे का निर्माण कर लिया और वही वापस भोलेनाथ के निमित्त आपको पहना जाता है। भोलेनाथ स्वयं इसे अपने गले के अंदर धारण करते हैं इसको, इसी वजह से इसके अंदर विशेष प्रकार की शक्ति मानी जाती है। तब आप क्या करें, कोई विशेष प्रकार का जत्न या प्रयत्न आपको नहीं करना है, आप बस मात्र एक रुद्राक्ष ले लें। और रुद्राक्ष को लेकर आप क्या करें, सोमवार के दिन ले तो उत्तम है, और अगर सोमवार के दिन आपको समय नहीं मिला तो आप किसी भी दिन ले सकते हैं। अब आपने रुद्राक्ष को ले लिया और रुद्राक्ष को लेकर एक लाल धागा ले। लाल धागा जिस प्रकार रुद्राक्ष की दोस्तों जो धाराएं बनी होती है उस धाराओं के अनुरूप आपको रुद्राक्ष को लाल धागाओं के माध्यम से ऊपर से ऊपर आपको लपेट देना चाहिए। सबसे ऊपर का दोस्तों जो भाग रहता है वहां पर आप एक रुपये का सिक्का रखें और उसे भी आप लाल धागे की सहायता से बांध दें। एक रुपए के सिक्के पर आपको अपने नाम का पहला अक्षर कुमकुम की सहायता से लिखना है, उसके बाद ही आपको बांधना है।
अब क्या करें उस दोस्तों, आप आपके निकटतम कोई भी शिव मंदिर है जहां पर भोलेनाथ की पूजा आराधना होती है, वहां पर चले जाएं और वहां पर बैठकर आपको ओम इस सिक्के को अपने हाथ में ले और मंत्र बोले ओम नमः शिवाय ओ या ओम शिव नमः शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम शिव शिवाय नमस्तुभ्यम। इस मंत्र का जाप आपको 21 बार करना है और 21 बार करते समय ये सिक्का आपको अपने हाथ के अंदर ही रखना है। दोस्तों, ऐसा करते हुए रुद्राक्ष जो लाल धागे के अंदर आपने बांधा था सिक्के के साथ महादेव के मंदिर में महादेव की मूर्ति के पीछे आपको रख देना है। पुजारी जी से आपको यही निवेदन करना है कि पुजारी जी यह चीज दो दिन के बाद मैं लेकर जाऊंगा, ऐसी आपको पुजारी जी से रिक्वेस्ट करनी है। दोस्तों, पुजारी जी इजीली सी मान जाते हैं। आप उस रुद्राक्ष को दो दिन के बाद जब भी आपने भगवान भोलेनाथ को चढ़ाया था, ऐसा नहीं कि आप तीन दिन के बाद आए या दूसरे दिन ही आ जाए, बराबर दो दिन के बाद आपको वहां पर जाना है। उस रुद्राक्ष और एक रुपये के सिक्के को आपको उठा लेना है। लेकिन दोस्तों, मंदिर से आपको ऐसे ही नहीं आना। मंदिर के शुभ कार्यों के निमित्त दान दक्षिणा और पुजारी जी को भी आप दान दक्षिणा आपके सामर्थ्य के अनुसार देकर आए और उस रुद्राक्ष को आप अपने घर लेकर आए। दोस्तों, उसके बाद वह रुद्राक्ष बहुत ज्यादा अभिमंत्रित हो जाता है। उस रुद्राक्ष के अंदर आपके जीवन को आगे बढ़ने की शक्ति होती है। अब क्या करें, उस लाल धागे को ही उस रुद्राक्ष के अंदर पिरोकर उसे अपने गले के अंदर धारण करें और दोस्तों, और आपके जीवन के अंदर कभी भी किसी प्रकार का दुख दारुण्य नहीं रहेगा। और साथ ही साथ जो एक रुपये का सिक्का है उसे आप अपने पर्स, अपने बटुए के अंदर में भी रखें ताकि आपके जीवन के अंदर किसी प्रकार का आपको किसी प्रकार का दुख देखने को नहीं मिलेगा। आप अपने जीवन के अंदर आगे बढ़ पाएंगे और आप जो चाहेंगे वह आपको आपके जीवन के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद है कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें ताकि ऐसी जानकारी आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद मित्रों, जय भोलेनाथ। मित्रों, कमेंट में आप भी जय भोलेनाथ लिखकर उसका आशीर्वाद जरूर लें।